नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंग खनाव इंपर्थी क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है, साथियों आज हम बात करेंगे बुर्साइटिस के विशे में, बुर्साइटिस जिसको कि हम सब लोग जानते हैं कभी इफेक्ट होता है, यहाँ पर आपको अगर सूजन दिख रही है, यहाँ पर एलिवेटेड पूर्सन दिख रहा है, तो यहाँ एक बुर्साइटिस की स्थिति होती है, जो कभी ना कभी हम लोग फेस करते हैं, यहाँ न एक कॉस्मेटिक ट्रबल भी देता है और वक्त आने पर आपके मोशन को भी रेस्ट्रिक्ट करता है तो अगर समस्य है तो उसका निदान होना चाहिए जिती जल्दी हो सके होना चाहिए और इसी संक्ला में इसकी दस कारगर्व हुमिपचिक दमाया आपके लिए हैं जो बिना आपरेशन नॉर्मली क्या होता है जब आपके बुर्साइटिस होती है आप प्रोक्टर पास जाते हो तो वह एफनेसी करके नीडल से उसको फ्लुट को निकाल देता है लेकिन उससे वाइस बात यह है कि इसको होमिपची से ठीक कर दिया जाए यह दुबारा हो ही ना अपन प्रेशर पड़ता है इन पे जोर पड़ता है या जो सैक्स होते हैं फ्लूइट-fyld सैक्स होते है या इन्फलेम्ड हो जाते हैं इसी को बुर्साइटिस कहते है इसकी सिम्टम्स आतियों symptoms आप सब जानते हैं जब भी आपको उभार लगे और आपके हाथ का restriction जो की शुरू में नहीं होता लेकिन थोड़ा सा pain flow और आपको यहाँ पे inflammation लगे तो वही bursitis होता है आपके joints के बीच में होता है यही इसका symptom है में जो आपको यह उभार दिखे cause जब भी repetitive actions होते हैं साथियों जब आपके bursa पर जोर पढ़ता है जो जोर पढ़ता है joint पर तो यह swell कर जाती है, inflame हो जाते है यह जो fluid fill sex होते हैं आपके bone और muscle के बीच में जो cushion का का काम करते हैं तो वह ही जब inflame हो जाते हैं तो उनको उसी इस्थिती को brutitis कहते हैं और जो repetitive action होते हैं वही bursitis का cause होते हैं हम आपको बताएंगे साथियों bursitis को दूर करने की दसकारगर हो में उपएथिक दवाएं वो दवाएं जो आपको FNAC यानि fine needle aspiration cytology से बचा लेंगी इसकी संभाबना है लेकिन हम फिर कहेंगे कोई भी दवा बिना कुसालच किसक से पूछे ना लीजेगा क्योंकि हर दवा के अपने symptom effect हर वेक्टी पे बिन होते हैं बताते हैं साथियों आपको बुर्साइटिस को ठीक करने की नहीं पहन पाते हैं और आप घड़ी नहीं पहन पाते हो उससे इस्तिती से निकालने की हुमियोपेती में तीन बहुत कारगर दवाएं हैं यहां दवाएं जो आपको इस समस्या से निकाल देंगी बिना आपका एफनेसी करें बिना आपके फ्लूइट को इजक्ट करें आपके बुर्साइटिस को हमेशा के लिए ठीक कर देंगी बुर्सा को खतम कर देंगी यहां तीन दवाएं सातियों पहली दवा है रूटा रूटा जी दूसरी दवा है एसिट पे जोई कम और तीसरी दवा है हेकला लावा आप इन तीन दवाओ का कॉंबिनेशन ले लिए आप देखेंगे आपके यहां पे जो बुर्सा बनती है यहां अपने आप डिजॉल्व होने लगेगी तीन-छे महीने लगेंगे लेकिन वाए डिजॉल्व होगी रूटा जी आपको दो सो पावर में दो-दो-बून तीन में तीन बार लेनी है एसिट बेंजोईकम थर्टी पावर में दो-दो-बून दिन में तीन बार लेनी है और हेकला लावा थी-एक्स पावर में एक-एक टैबलेट दिन में तीन बार लेनी है यहां करीब तीन से छे महीना लीजे और आप देखेंगे कि आपके यहाँ खतम होगे पस एक बात का ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर आप कोई घड़ी या कड़ा उस हाथ में ना पहनिएगा जहाँ पर बुरसा स्वेल करी हो क्योंकि बार बार जब उस पर ठेस लगेगी तो यहाँ बढ़ सकती है और शायद दवा भी कारगर ना हो तो यहाँ साथियों दवा थी आपके जो रिस्ट बुरसाइटिस है उसको खतम करने की तमाम कारण हो सकते हैं साथियों बुरसाइटिस के और भी इसलिए कोई भी दवा कुसल जी की सक्से पूछ के ही लीजेगा लेकिन यह जानकारी के लिए आपके दवा थी ताकि हुम्योपैथी आपके करीब आए हुम्योपैथी जो कुछ लोग एक रहस बनाए उस रहस का मैं खत्व करना चाहता हूँ इसलिए आपके सामने यह दवाए लाया हूँ अगर आपके मन में कोई कुरी हो तो आप नोटिफिकेशन पैनल में अपनी कुरी को छोड़ सकते हैं हम कोचिस करेंगे आपको उसका जवाब दे सकें या फिर हमारे वाटसाप नमबर जो दिया हुआ है आपके नोटिफिकेशन पैनल में नीचे इस वीडियो के नीचे उस पे आप अपनी query WhatsApp कर दीजे आपको संतोष जनक जवाब देने का प्रयास किया जाएगा अगर सातियों आपको यहाँ वीडियो पसंद आया और तो इस वीडियो को लाइक करिएगा अपनी चैनल को सब्स्राइब करिएगा शेर करिएगा फेल नोटिफिकेशन मिटन दवा के सबसे पहले सबसे नया वीडियो प्राप करते रहिएगा आपका सातियों हमारा साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कर हैं... सुब्स्राइब टूर्ण टूर रहने के का सबसे लिएगगा झां कर दो आई सकते बटकों भाल झाल झाल